हेलो फ्रेंड्स, अगर आपको एक 2nd hand car खरीदना है तो दोस्तों आज हम kendrapara के 2nd hand car market पे आए हैं और यहाँ पे इस वीडियो पे हम टाटा इंडिगो और मारुति सुजुकी Wagonr दोनों ही 2nd hand car के बारे में आपको पूरा डिटेल्स से बताएंगे, कितना प्राइस है, कितना किलोमीटर चला है, कैसा है कंडीशन और Car खरीदते वक्त आपको किन किन बातों का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है और कैसे Car खरीदा जाता है। तो दोस्तों सभी को पता है, सबसे पहले जो है सभी लोग, ज़्यादातर लोग जो हैं इसके लुक पर ध्यान देते हैं, यानी कि इसके बॉडी पर जो बाहरी हिस्सा है इस पर भी ध्यान देना ज़रूरी है और साथ में इसके अंदर जो चीज़ें हैं उस पर भी आपको ध्यान देना ज़रूरी है। तो दोस्तों बाहर का लुक जो है आपको सबसे पहले पता ये करना है कि गाड़ी कहीं मार आ, खाया है या नहीं, यानी कि गाड़ी का कुछ एक्सीडेंट हुआ है नहीं। इस सबको चेक करने के लिए आपको जो है इसके बॉडी को सही तरह से चेक करना पड़ेगा और ख़ासकर इसके नीचे की तरफ जो पार्ट्स हैं उसको अगर आप देखेंगे आपको साफ पता चल जाएगा कि गाड़ी में कोई प्रॉब्लम है या नहीं एक्सीडेंटली। तो दोस्तों ये वाला गाड़ी जो है काफ़ी ठीक ठाक लग रहा है यहाँ पे और कलर भी काफ़ी नया करके करा गया है, तो दिखने में अब ये काफ़ी अच्छा लग रहा है। और यहाँ पे इसका जो ग्लास है ये भी काफ़ी अच्छा है। ये सब का जो बॉडी का जो ये चीज़ें हैं, मैं जो हाथ लगा के दिखा रहा हूँ, ये सब चीज़ आपको देखना जरूरी है, क्योंकि अगर आप कहीं पर मार लगा होगा तो कहीं बांका टेढ़ा या फिर डेंट लगा हुआ नजर आएगा, दबा हुआ नजर आएगा। और पीछे की तरफ भी आपको लुक जो है काफ़ी अच्छा नज़र आता है और नीचे की तरफ आपको झाँक के आपको देखना है कहीं कोई तरफ कुछ प्रॉब्लम तो नहीं। और साथ में साइलेंसर भी आप चेक कर सकते हैं। तो अगर आप साइलेंसर में जो यहाँ पे काला काला रहता है ना, मोबिल अगर चला आता होगा तो शायद आप पता लगा पता लगा लेंगे कि इंजन में कुछ काम बाकी है। तो दोस्तों टायर भी जो है इसके काफ़ी अच्छे टायर हैं और बॉडी भी काफ़ी ठीक ठाक लग रहा है। वैसे मैं आपको यहाँ पे कैमरा में दिखा दे रहा हूँ, जो आप यहाँ पे देख सकते हैं ये वाला लुक। तो दोस्तों इससे पता चलता है कि गाड़ी काफ़ी ठीक ठाक है और कहीं इसका एक्सीडेंट ज़्यादा तो नहीं हुआ है। तो इसका जो लुक है काफ़ी अच्छा लग रहा है, बाहर से भी अच्छा है और ख़ासकर आपको यहाँ पे डोर पे भी ध्यान देना जरूरी है। डोर जब खुलता है तो सही तरह से खुलता है या नहीं, डोर खुलने तो में कुछ लचक आता है या नहीं, ये दिखना ज़रूरी है। और डोर का जो साइड में ये वाला चीज़ मैं दिखा रहा हूँ ये देखना ज़रूरी है। और साथ में आपको डोर जहाँ पे लगा हुआ है, फिटिंग होता है, जहाँ से खुलता है, वो देखना आपको ज़रूरी है। यहाँ पे कुछ प्रॉब्लम तो नहीं है, अगर हल्के फुल्के मार लगे होंगे तो आपको पता चल जाएगा। और यहाँ पे इसका जो बॉडी है, यहाँ जो रबर लगाया गया है, इस रबर को आप ज़रा चेक कर सकते हैं इसी तरह से हटा के कि ये दोबारा से बना हुआ या नहीं। तो ये लॉक का जो है गाड़ी यहाँ पे खुलता है, ये वाला चीज़ जो है आपको देखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इससे आपके गाड़ी के बारे में ज़्यादा जानकारी मिल जाएगा कि गाड़ी कहीं पीटा हुआ है या नहीं। तो किलोमीटर की बात की जाए तो ये लगभग सतानवे हज़ार किलोमीटर चल चुका है और अंदर से काफ़ी ज़बरदस्त है और दिखने में तो काफ़ी अच्छा लग रहा है, नई कंडीशन में लग रहा है, टिप टॉप कंडीशन में पूरा लग रहा है। दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे काफ़ी ज़बरदस्त है, एयर कंडीशन भी इसमें आपको मिल जाता है। और टाटा की तरफ से जो फिटिंग है इसका म्यूजिक सिस्टम वो भी आपको यहाँ देखने को मिल जाएगा, जो काफ़ी अच्छा है और इसमें काफ़ी ज़्यादा जो है अच्छा साउंड भी आ जाता है आपके लिए। और यहाँ पे दोस्तों ट्वेल्व वोल्ट का पावर आउटपुट सॉकेट पे आपको मिल जाता है। पावर विंडो आपको चारों डोर का यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, जो काफ़ी अच्छी बात है। सेंट्रल लॉकिंग भी आपको यहाँ पे मिल रहा है। तो ये वाला जो गाड़ी है काफ़ी ज़बरदस्त कंडीशन में है। अंदर से यहाँ पे आप गियर बॉक्स भी चेक कर सकते हैं, फाइव स्पीड मैनुअल है। और यहाँ पे इसके एक्सीलेटर पैडल, ब्रेक पैडल और क्लच पैडल को भी आप सही तरह से चेक कर लें। और दोस्तों आ, सही तरह से जानकारी लेने के लिए दोस्तों आपको गाड़ी का टेस्ट ड्राइव लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ऊपर की तरफ आप यहाँ लाइट देख सकते हैं और सनवीजर भी आपको यहाँ पे मिल ही रहा है। तो ये वाला जो जगह है आप देख सकते हैं, जो जॉइंट है गाड़ी का स्ट्रक्चर है उसे आपको देखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सीट तो काफ़ी ज़बरदस्त है, आपको सीट कवर लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है, अच्छा कवर लगा हुआ है। तो यहाँ पे दोस्तों अब हम पीछे की तरफ चले जाते हैं और पीछे की तरफ भी आपको नज़ारा दिखा देते हैं। तो डोर जब खुलता है दोस्तों आपको ध्यान में रखना ज़रूरी है कि डोर सही तरह से खुलता है, यानी जिस तरह यहाँ पे सही तरह से डोर खुलता है। कभी कभी अगर डोर पे मार लगा होगा तो डोर जो है सही तरह से नहीं खुलेगा, लचक उसमें आ जाएगा। तो इसमें भी आपको पावर विंडो देखने को मिल जाता है, जो काफ़ी अच्छी बात है। तो ये गाड़ी जो है टाटा इंडिगो का एल एक्स वेरियंट है और इसका जो ये डोर का जो साइड का जो प्लेट है उस सबको देखना ज़रूरी है। और यहाँ पे जो लगा हुआ है ये सबको देखना ज़रूरी है। ये सब काफ़ी ज़बरदस्त कंडीशन में है, यानी कि गाड़ी काफ़ी अच्छा है। और यहाँ पे जो मैट लगा हुआ है ये सब मैट के हटा के आप अगर इसके नीचे का चीज़ें जो भी है प्लेट वो देख लेंगे तो आपको ज़्यादा कन्फर्म आ जाएगा गाड़ी कहीं ज़्यादा मार लगा या नहीं। तो दोस्तों ओवरऑल बाहर से इंटीरियर आप यहाँ पे देखिए, अंदर से काफ़ी ज़बरदस्त और बेहतरीन कंडीशन में है। सीट कवर भी काफ़ी नया लग रहा है और अंदर से भी ये काफ़ी ज़बरदस्त है और बाहर से भी काफ़ी ठीक ठाक है। तो दोस्तों यहाँ हल्के फुल्के जो है स्क्रैचेस वो भी नज़र नहीं आते हैं, काफ़ी अच्छा है। और ये वाला जो कवर बाहर का है वो थोड़ा ढीला हुआ नज़र आता है। तो ये कलर जो है काफ़ी अच्छे तरह से कर दिया गया है और गाड़ी जो है काफ़ी नया लग रहा है बाहर से और अंदर से भी। तो दोस्तों खासकर इसका बात यह है कि आपको इसका बॉनेट खोलना है और इसके इंजन को भी चेक कर लेना है कि इसका इंजन भी उतना ही दमदार है या नहीं जिस तरह इसका लुक और इसका इंटीरियर है। तो दोस्तों कोई भी गाड़ी खरीदें तो दोस्तों उसको सही तरह से टेस्ट ड्राइव पे ले जाएं और अपने साथ में एक अच्छा मैकेनिक ले जाएं ताकि आप वो जान पाए गाड़ी चलाते ही कि गाड़ी में कोई फॉल्ट है या नहीं। तो दोस्तों गाड़ी को जब चलाएंगे तो आपको मेरा रिक्वेस्ट है अगर ये फाइव स्पीड गियर बॉक्स वाला है तो दोस्तों पूरा टॉप स्पीड तक लेके जाइए और इसको जो ख़राब रास्ता है उसमें भी लेके जाइए, उसमें ये पता चलेगा कि आपका जो ये गाड़ी है इसका शकअब्जर कितना बेहतरीन है या फिर इसमें कोई आवाज़ें आती है। तो अलग अजीब टाइप का कुछ आवाज़ आए तो आपको पता लग जाए कि शकअब्जर का काम बाकी है। तो ये वाला जो गाड़ी है काफ़ी ठीक ठाक है और इसका इंजन भी हम यहाँ पे खोल के दिखा देते हैं आपको, बैटरी भी आपको दिखा देने वाले हैं। तो दोस्तों इसके अंदर में देखने का यह है कि आपको गाड़ी को स्टार्ट कर लेने के बाद में आ, कुछ देर थोड़ा सा रेस देना है, उसके बाद स्टार्ट बंद करने के बाद इसका स्टिक निकाल के चेक करना है। अगर इससे धुआं आता है आपको पता चल जाएगा कि, कि इंजन का काम बाकी है। अगर धुआं नहीं आता है काफ़ी ठीक है तो वो सही कंडीशन में गाड़ी का इंजन है। तो बैटरी देख सकते हैं, एमरॉन का नया बैटरी लगा हुआ है और इंजन में भी कहीं से किधर लीकेज कुछ भी नहीं आता है। आप देख सकते हैं इंजन भी काफ़ी दमदार है, टाटा का है। तो दोस्तों टाटा इंडिगो का जो माइलेज है लगभग 20 से 22 किलोमीटर तक यहाँ पे ये प्रोवाइड कर रहा है टाटा इंडिगो। तो यहाँ पे अंदर से भी लुक काफ़ी अच्छा है और यहाँ पे अब नीचे जो इसका लोहा है, अब अंदर से इसका जो बॉडी का स्ट्रक्चर वो आप चेक कर लें कैमरे पे या फिर खुद आके चेक कर लें तो आपको पता लग जाएगा कि गाड़ी कैसा है। तो दोस्तों टाटा इंडिगो का जो प्राइस रखे हैं इन लोग डेढ़ लाख रुपये रखा गया है। तो चलिए दोस्तों अब हम आते हैं मारुति सुजुकी Wagonr की तरफ। जिस तरह मैं आपको बता दिया हूँ टाटा इंडिगो को जिस तरह हम चेक किए थे, अब बॉडी को पूरा चेक करना है कहीं स्क्रैचेस है या नहीं, कहीं मार लगा या नहीं। स्क्रैचेस हो तो कोई प्रॉब्लम नहीं दोस्तों, स्क्रैचेस से कोई ज़्यादा आपको प्रॉब्लम नहीं आने वाला। अगर मार लगा होगा तो बाद में दोस्तों आगे चल के आपको परेशानी आना आना हो सकता है। तो दोस्तों गाड़ी को है खरीदने से पहले आपको ये जान लेना ज़रूरी है कि गाड़ी कहीं पे पीटा हुआ या नहीं, एक्सीडेंट है या नहीं। तो इसको जानने के लिए दोस्तों इसके बॉडी को सही तरह से आपको चेक करना पड़ेगा, नीचे की तरफ सही तरह से चेक करना पड़ेगा और ख़ासकर जो उसके साइड का नीचे की तरफ है उसे चेक करेंगे या डोर को चेक करेंगे तो आपको ये जानकारी मिल जाएगा कि गाड़ी कहीं ठुका हुआ है या नहीं। पीछे की तरफ जो हल्के फुल्के स्क्रैचेस हैं वो नज़र आते हैं, ये वो कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। जो भी है इधर उधर आप देख सकते हैं। टायर जो है काफ़ी अच्छा है और लगभग फिफ्टी परसेंट के करीब करीब टायर इसमें बाकी है अभी भी। तो दोस्तों इसका भी लुक हम टाटा इंडिगो की तरफ पूरी तरह से घुमा के आपको दिखाया जाता है। ये मारुति सुजुकी Wagonr का वी एक्स आई मॉडल है टू थाउजेंड टेन का। तो दोस्तों आपने देखा होगा टाटा इंडिगो के बारे में जब बताया, लगभग सतानवे हज़ार किलोमीटर तक चला है और उसमें काफ़ी अच्छे कंडीशन में है गाड़ी। वो सिर्फ एक लाख पचास हज़ार के आसपास प्राइस रखे हैं और अगर आप वहाँ पे जाते हैं उनसे बात करते हैं तो कंसेशन भी करने वाले हैं। तो दोस्तों यहाँ पे Wagonr का भी कंडीशन काफ़ी अच्छा है जो मैं आपको यहाँ पे दिखा रहा हूँ। तो स्पेशली Wagonr के बारे में एक वीडियो बनाया गया। अगर आप मारुति की Wagonr खरीदते हैं 2nd hand तो उसके लिए आपको क्या-क्या चेक करना चाहिए वो सब कुछ हमारे चैनल पे एक वीडियो अपलोडेड है स्पेशली मारुति Wagonr के बारे में। तो वो आई बटन में मैं दे दूंगा, आप वहाँ पे चेक कर सकते हैं। और साथ में अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे डीलर का जो कंटैक्ट नंबर है मैं यहाँ पे प्रोवाइड कर रहा हूँ, आप यहाँ पे देख सकते हैं, डायरेक्ट कांटेक्ट कर सकते हैं उनके साथ में अगर लेना है आपको। तो Wagonr का भी जो बाहर का लुक है मैं जो देखा हूँ यहाँ पे काफ़ी ठीक ठाक मुझे नज़र आया है। और यहाँ पे जो इसका टायर है ये भी काफ़ी ठीक ठाक है और यहाँ पर डोर जो है वो भी ठीक ठाक लग रहे हैं। मैं जैसा कि मैं आपको हर वीडियो में बताता हूँ, अगर आपको 2nd hand car खरीदना है तो आप अपने साथ में एक अच्छा सा मैकेनिक ले जाएं ताकि जो भी इंजन में कोई प्रॉब्लम होगा वो चलाते ही जान लेगा। और गाड़ी को चलाते वक्त दोस्तों आपको हाईवे, अगर हाईवे करीब करीब है तो हाईवे पे भी जाना है और, और कच्ची सड़क हो या फिर जो उबड़ खाबड़ वाले रास्ते हो उसमें भी जाना ज़रूरी है। उसमें जाने से आपको ये पता चल जाएगा कि गाड़ी में अगर कोई आ, मार लगा होगा तो आवाज़ें आएगी और गाड़ी का अगर शकअब्जर का कोई प्रॉब्लम होगा तो उससे भी आवाज़ आएगी, तो उससे आप पता लगा पाएंगे कि गाड़ी पर कुछ काम बाकी है। तो दोस्तों यहाँ पे सभी कार पे खरीदने से पहले आपको क्या करना है, टेस्ट ड्राइव करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो ये गाड़ी जो है लगभग छप्पन हज़ार किलोमीटर तक चला है। मारुति सुजुकी Wagonr है, काफ़ी अच्छी कंडीशन में है, अंदर से भी काफ़ी अच्छी कंडीशन में है और बाहर से भी काफ़ी अच्छी कंडीशन में है। इसमें पावर स्टीयरिंग मिल जाता है, एयर कंडीशन भी आपको यहाँ पे मिल ही रहा है। तो यहाँ पे दोस्तों अब हम इसके इंजन को भी लेके आपको दिखाने वाले हैं। दोस्तों मारुति सुजुकी Wagonr का जो ये वाला मॉडल है, इसका प्राइस इन्होंने रखा है लगभग एक लाख साठ पैंसठ हज़ार के करीब करीब। तो अगर आप यहाँ पे आते हैं और इनसे बात करते हैं, कंसर्न करते हैं, तो आपको ज़रूर डिस्काउंट मिल जाएगा। तो यहाँ पे Wagonr का जो कंडीशन है अंदर से और बाहर से काफ़ी ज़बरदस्त कंडीशन में है और इसका जो साउंड है वो भी मैं आपको सुना दूंगा स्टार्ट कराने के बाद में। तो दोस्तों अब यहाँ पे यहाँ पे जो इसका ऊपर का स्ट्रक्चर है, मैं पीछे भी इसके सेकेंड रो पे भी जाके इसका दिखा दूंगा तो वहाँ पे आपको कैसा नज़र आता है। यहाँ पे पावर स्टीयरिंग मिल जाता है, पावर विंडो भी आपको मिल ही रहा है, लेकिन दोस्तों यहाँ पे फ्रंट में ही पावर विंडो आपको मिलेगा। पावर विंडो जो है आपको सिर्फ फ्रंट में मिलेगा और यहाँ पे आपको म्यूजिक सिस्टम भी प्रोवाइड किया जाता है, वो भी यहाँ पे काम ही कर रहा है। और साथ में सिगरेट का लाइटर भी आपको यहाँ पे मिल रहा है। जगह जो है मारुति सुजुकी Wagonr में आपको पता है काफ़ी अच्छा स्पेस इसमें मिलता है, चाहे वो नया मॉडल हो पुराना मॉडल हो, मारुति Wagonr जो है स्पेस के मामले में काफ़ी ज़बरदस्त है। अगर आप इसके सीट में बैठेंगे आपको लगेगा कि आप एक छोटे से एसयूवी पे बैठे हैं, काफ़ी सीट जो है हाइट में है और काफ़ी कंफर्टेबल राइड का मज़ा आपको मिलता है। तो दोस्तों गाड़ी खरीदने से पहले आपको सही तरह से इसके बॉडी को, इसके अंदर की चीज़ों को और इसके कलर को भी चेक करना है, कलर मिसमैच हुआ है नहीं। कलर मिसमैच क्यों होता है दोस्तों, अगर इसमें कोई प्रॉब्लम आता है तो इसके कलर को और एक बार कलर किया जाता है तो वहाँ पे कलर मिसमैच होता है। तो यहाँ पे कंडीशन जो है इस गाड़ी का काफ़ी ठीक ठाक लग रहा है। तो जब भी आप गाड़ी खरीदें तो आप अपने साथ में एक मैकेनिक को लेके आएँ और साथ में टेस्ट ड्राइव लेके आप इसके बारे में जानकारी ले लें। और हाँ, जब गाड़ी खरीदते हैं तो आप अपना तरफ से जो है डिस्काउंट उनसे मांग सकते हैं कि भाई और प्राइस जो है कम कीजिए, ज़रूर कम करेंगे। तो यहाँ पे भी हमसे हमें इस सर से बात हुई है तो ये आपको भी अच्छा खासा डिस्काउंट प्रोवाइड करने वाले हैं। इसका एयर कंडीशन जो है काफ़ी अच्छा है, आप सबको मालूम है। मारुति Wagonr का एसी जो है काफ़ी अच्छा काम करता है। तो चलिए दोस्तों अब हम इसके पीछे की तरफ सेकंड रो पे भी आके आपको दिखाएंगे कैसा है नज़ारा। जो भी लुक है अभी आपके आपके सामने ही है, देख सकते हैं काफ़ी अच्छे कंडीशन में है मारुति सुजुकी का Wagonr और इसका जो लुक है काफ़ी ज़बरदस्त है। और हल्के फुल्के जो स्क्रैचेस हैं और जो थोड़ा सा चपा हुआ नज़र आता है वो कोई जो है बड़े आपको पैसा खर्चा करने की ज़रूरत नहीं है, वो कोई प्रॉब्लम भी नहीं है, काफ़ी ठीक ठाक है वो। तो लेकिन हाँ, इसके रिगार्डिंग आप जो है डिस्काउंट भी आपको मिलेगा, आप वहाँ पे डिस्काउंट मांग सकते हैं। तो यहाँ पे डोर जो है खोलने का दोस्तों, डोर काफ़ी ठीक ठाक है, इसका डोर से ही आपको पता लग जाएगा कि गाड़ी का कंडीशन कैसा है। डोर का जो लॉक है वहाँ पे आप लॉक को चेक करें ताकि आपको ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मिल जाए। सीट कवर जो है दोस्तों थोड़ा सा ख़राब हाल में है, आप देख सकते हैं, आपको नया सीट कवर लगाना ज़रूरी है।
तो चलिए दोस्तों, अब हम गाड़ी का इंजन की तरफ आपको ले जाते हैं, गाड़ी के इंजन की तरफ, और आपको इंजन का साउंड भी सुना देंगे ताकि आपका भी डाउट क्लियर हो जाए। तो चलिए दोस्तों, बॉनेट को यहाँ पे खोल देते हैं। तो यहाँ पे बॉनेट खोलते वक्त भी आपको ध्यान रखना है दोस्तों, बॉनेट सही तरह से खुलता है या नहीं, कहीं चपा हुआ है या नहीं, तो ये सबसे आपको पता लग जाएगा गाड़ी कहीं आ, कुछ आ, काम मांग रहा है या नहीं। तो दोस्तों यहाँ पे इंजन जो है काफ़ी ठीक ठाक है, कहीं से कुछ लीकेज नहीं। अगर कहीं से लीकेज आता होगा तो आप यहाँ पे इसे गौर से ज़रूर देखें, आगे चल के आपको प्रॉब्लम आ सकता है। लेकिन दोस्तों इसमें कोई लीकेज नहीं नज़र आ रहा है। बैटरी जो है काफ़ी ठीक ठाक अच्छी कंडीशन में है और यहाँ पे इसका जो बॉडी स्ट्रक्चर है काफ़ी ठीक ठाक है। तो इस तरह से बॉडी स्ट्रक्चर चेक कर लीजिए। और इंजन का साउंड भी आपको यहाँ पे सुना देता हूँ, इंजन का साउंड भी आप यहाँ पे सुन सकते हैं।